नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे एक नई एक्टिविटी जिसका नाम है stored procedure, execute stored procedure activity. तो मैंने पहले से ही पाइपलाइन बना ली है, सर्च करते हम स्टोर्ड प्रोसीजर के लिए। तो जनरल में होता है ये, बस ट्रैक करना है और ड्रॉप करना है। इससे पहले कि हम इस एक्टिविटी में आगे बढ़े, अगर आपको याद आ रहा है हमने लुकअप एक्टिविटी में भी स्टोर्ड प्रोसीजर्स कॉल किए थे, तो हम ये भी देखेंगे कि वहाँ पर कॉल करने में और यहाँ पर कॉल करने में क्या डिफरेंस है। इससे पहले कि हम यहाँ आए, सबसे पहले हम स्टोर्ड प्रोसीजर बनाएंगे। तो याद रखिए स्टोर्ड प्रोसीजर सिर्फ डेटाबेसेस में होते हैं, डेटा लेक में स्टोर्ड प्रोसीजर नहीं होता क्योंकि डेटा रॉ फॉर्मेट में, तो डेटाबेस में ही आपको स्टोर्ड प्रोसीजर्स मिलेंगे। अगर आप देखिए सेटिंग्स पे जाते हैं और यहाँ पर लिंक सर्विस पर कर्सर लाते हैं तो ये बता रहा है आपको कि आपको रेफरेंस करना है एजोर एसक्यूएल डेटाबेस को या सिनेप्स एनालिटिक्स या कोई भी एसक्यूएल सर्वर को। तो हमारे पास पहले से ही हमने सीक्वल डेटाबेस बना के रखा है, उसकी में हम जाते हैं। मेरे पास एक टेबल है select star from TBL employee. तो इसमें लगभग मैसेजेस में अगर हम जाके देखते हैं बीस रोज है, यहाँ पर चार कॉलम है, आईडी, नेम, सिटी और सैलरी। तो मैं दो एग्जाम्पल्स अभी के इस वीडियो में बता रहा हूँ फिलहाल के लिए। इसको हम स्टोर प्रोसीजर में कन्वर्ट कर देते हैं। तो स्टोर प्रोसीजर में कन्वर्ट करने के लिए हम लिखेंगे क्रिएट प्रॉक या प्रोसीजर, फिर प्रोसीजर का नाम एस पी अंडरस्कोर मान लो एम्प्लॉयज़ न्यू, इसके बाद एज और फिर बिगिन, इसको थोड़ा टैप कर देते, कंपलसरी नहीं है बस दिखने के लिए, और एंड कर देंगे। बिगिन और एंड के ब्लॉक के बीच में आपको स्टेटमेंट लिखना है सिलेक्ट का। तो बस हमने इसको रन कर दिया। इस तरीके से हम एक सिंपल स्टोर्ड प्रोसीजर बना सकते हैं। अब ये क्रिएट हो गया। अब क्रिएट होने के बाद अगर हमें इससे फेच करना है या इस, इसको एग्जीक्यूट करना है तो हम कहेंगे एग्जीक्यूट और उसके बाद में स्टोर्ड प्रोसीजर का नाम, शिफ्ट एंटर से एग्जीक्यूट कीजिए। तो देखिए आपको बीस ही रो मिल जाएंगे जो है। अभी फिलहाल के लिए मैंने सिंपल सिलेक्ट क्वेरी रखा है ताकि आपको ये कंसेप्ट समझ में आए। तो बस हमने इस तरीके से क्रिएट में सिलेक्ट क्वेरी कर दी। अब हम आ जाते हैं डेटा फैक्ट्री में। सबसे पहले एक लिंक सर्विस सेलेक्ट करेंगे। अब हमारे पास पहले से ही है जो हमने इस डेटाबेस से लिंक्ड लिंक सर्विस बनाई है, अगर नहीं है तो बना लीजिए। फिर अगला जो सिलेक्ट करना है आपको प्रोसीजर का नाम। तो प्रोसीजर का नाम आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पर दिख जाता है जैसे आप लिंक सर्विस सेलेक्ट करते हो, क्योंकि उसी डेटाबेस को जिसको पॉइंट कर रहा है लिंक सर्विस, उसके अंदर जितने भी स्टोर्ड प्रोसीजर है सबके सब यहाँ पर नजर आएंगे आपको। तो फिल्टर कर सकते हैं आप यहाँ पर, ओके किया, सिलेक्ट किया। नीचे और एक चीज़ है स्टोर्ड प्रोसीजर पैरामीटर्स। अगर हम इंपोर्ट करते हैं तो फिलहाल कुछ भी नहीं आएगा क्योंकि एक सिंपल स्टोर्ड प्रोसीजर है जिसमें पैरामीटर नहीं बनाया हमने। पैरामीटर क्या होता है मैं उसके ऊपर बस थोड़ी देर में आ रहा हूँ। पहले हम इसको रन करेंगे।
तो अब हम जानते हैं कि इसके आउटपुट को, इसके आउटपुट में और लुकअप के अंदर जो स्टोर्ड प्रोसीजर कॉल करते हैं उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है। तो ये रन हो गया, आउटपुट पर आइए, क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर बस जो आउटपुट मिल रहा है आपको कोई डेटा नज़र नहीं आएगा, ना ही कुछ यहाँ पर दिख रहा है कि कितने रोज वगैरह थे। ये सबसे बड़ा पहला डिफरेंस है जो आपको समझना है। जब आप स्टोर्ड प्रोसीजर को लुकअप एक्टिविटी में कॉल कर रहे हो तो हो क्या रहा है कि सिलेक्ट स्टेटमेंट जो हमने वहाँ पर भी की थी, कुछ इस तरह का ही एग्जाम्पल हमने देखा है कुछ वीडियोस पहले, वहाँ पर डेटा आ रहा था। तो डेटा लाने का काम लुकअप करता है। सिलेक्ट क्वेरी तो आप जो लिख रहे हो स्टोर्ड प्रोसीजर में वो तो चल रही है डेटाबेस साइड में, लेकिन यहाँ पर क्या है, ये स्टोर्ड प्रोसीजर जो है ये डेटा लाने का काम नहीं कर रहा है। ये स्टोर्ड प्रोसीजर जो है वही क्वेरी जो आप लिख रहे हो वो डेटाबेस साइड में रन होके उधर ही खत्म हो जाता है। तो अक्सर आपको ऐसी भी ज़रूरत रहेगी कि डेटाबेस साइड में कुछ कमांड्स एग्जीक्यूट करने या स्टोर्ड प्रोसीजर चलाने हैं और उसका डेटा यहाँ नहीं लाना है, बस वहाँ पर ही आपको एग्जीक्यूट करना है। तो आप इस तरीके से कर सकते हो। ये डिफरेंस है stored procedure activity independently use करना या Stored Procedure Activity lookup में यूज़ करना। जब लुकअप में यूज़ करते हैं तो डेटा फेच करके देता है आपको, पर स्टोर्ड प्रोसीजर में डेटा फेच नहीं करता, वो डेटाबेस साइड में ही रन करके खत्म कर देता है। अब इसको पैरामीटराइज कैसे करेंगे? तो पैरामीटर करने के लिए मान लीजिए हमारे पास सिटी है यहाँ पर, अगर मैं सिर्फ सिलेक्ट को रन कर देता हूँ सिलेक्ट करके तो सिटी है। तो अब मान लीजिए मुझे कुछ इस तरीके से इसको करना है कि पैरामीटर सिटी का बनाना है। पैरामीटर बनाने के लिए काफ़ी सिंपल है, बस प्रोसीजर का नाम चेंज कर देता हूँ क्योंकि यूनिक होना चाहिए। ब्रैकेट्स ओपन करके क्लोज करने जब आप पैरामीटराइज करते हो, इसके अंदर पैरामीटर्स आते हैं। पैरामीटर शुरू होते हैं एट द रेट से कंपलसरी, फिर पैरामीटर का नाम जो भी चूज करना है आपकी मर्जी, स्पेस, फिर डेटा टाइप देना है, क्योंकि ये टेक्स्ट है तो मैं वेयर कर लेता हूँ ट्वेंटी, फिर ब्रैकेट क्लोज करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, दो ब्रैकेट क्यों है, ये जो अंदर वाले ब्रैकेट्स है ये लेंथ है डेटा टाइप का, वेयर कैर का बीस है, और ये बाहर वाला जो ब्रैकेट है ये पैरामीटर क्लोज हो गया। अगर मल्टीपल आपके पास पैरामीटर्स है तो कॉमा करेंगे यहाँ पर, बट फिलहाल के लिए मैं इसको रन कर देता हूँ। फिर इसको एग्जीक्यूट अगर हमें डेटाबेस से करना है तो इस तरीके से करते हैं, एग्जीक्यूट स्टोर्ड प्रोसीजर का नाम। लेकिन अभी एरर आएगा, ये कह रहा है कि ये स्टोर्ड प्रोसीजर जो है ये एक पैरामीटर एक्सपेक्ट कर रहा है एट द रेट सिटी, तो ये कर देंगे। लेकिन हमने एक और एक चीज़ भी करना चाहिए, तो पैरामीटराइज तो किया लेकिन हमने क्वेरी को चेंज नहीं किया, तो क्वेरी में भी कुछ चेंजेस करने थे। तो तुरंत हम क्या करते थे, ड्रॉप प्रोसीजर कर देते, पेस्ट, इतना ही सिलेक्ट करके रन कर दिया, प्रोसीजर ड्रॉप हो गया। अब क्वेरी में एक चेंजेस क्या करेंगे, select star from table name where filter clause लगाते हैं हम, सिटी कॉलम को फिल्टर करते हैं इज इक्वल टू, और वो सिटी जो है ये पैरामीटर से पास होगी एट द रेट सिटी।
अब इसको हम रन करेंगे और यहाँ पर पैरामीटर इस तरीके से पास करेंगे। स्पेस देते हैं हमेशा पैरामीटर और प्रोसीजर के नाम में। तो क्योंकि ये टेक्स्ट है तो मैंने लंदन लिख दिया ऐसे, रन किया। तो अब देखिए मैसेजेस में मुझे चार ही रो मिल रहे हैं। तो फ़र्क क्या हो गया पहले और इसमें कि यहाँ पर हमने वो पैरामीटर किया, पैरामीटर इस्तेमाल किया, इंट्रोड्यूस किया। अब वो पैरामीटर आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, फिलहाल मैंने फिल्टर के अंदर यूज़ किया। तो जो नाम आप बोलोगे वही नाम वहाँ पर जाएगा और उसी का फिल्टर होगा। तो इस तरीके से ये डायनेमिक बन गया अभी। फिर इसको कॉल करने के लिए क्या करते हैं हम, यहाँ पर बस रिफ्रेश कर दीजिए क्योंकि अभी अपने नया बनाया है तो ये वापस से पुल करेगा सभी ऑब्जेक्ट्स को। यहाँ पर इसको डिलीट करके मैं फिल्टर कर देता हूँ, क्लिक किया। अब इंपोर्ट कीजिए, ये ज़रूरी है क्योंकि हमारे स्टोर प्रोसीजर में हमने पैरामीटर बनाया। अब वो पैरामीटर का नाम देखो आपको बता रहा है सिटी है, और यहाँ पर हम पास करते हैं लंदन। एट द रेट नहीं आएगा, एट द रेट जो है कन्वेंशन वो क्रिएट प्रोसीजर करते वक्त समय है, अभी नहीं, बस अभी सिर्फ नाम दिखेगा आपको। सिटी एक पैरामीटर है और भी पैरामीटर्स आगे हम देखते हैं। बस डिबग कीजिए, लेकिन फिर भी क्या होगा, यहाँ से आपको इसका आउटपुट नज़र नहीं आएगा कि हो क्या रहा है। बस सिलेक्ट तो हो गया, ये डेटा रिटर्न नहीं करेगा आपको यहाँ पर। ये सबसे बड़ा फ़र्क है Stored Procedure को इंडिपेंडेंटली Stored Procedure Activity में कॉल करने के लिए, या फिर आप जब लुकअप एक्टिविटी में Stored Procedure करते हो वहाँ पर डेटा आ जाता है। तो अगर ऐसा है तो आप सोच भी रहे होगे कि क्या ज़रूरत है, ज़रूरत पड़ती है क्योंकि अभी हमने सिर्फ सिलेक्ट देखा है, आगे चल के हम इंसर्ट देखने वाले तब तो खासी ज़रूरत पड़ती है इसकी, उसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। फिर उसके अलावा डिलीट करने के लिए स्पेसिफिक चीज़ें, अपडेट करने के लिए, तो इस, इस, इन सब सिनेरियोज में हम Stored Procedure आगे और ज़्यादा डायनेमिकली देखेंगे। ये वीडियो सिर्फ इंट्रोडक्शन था Stored Procedure को समझने के लिए कि कैसे हम एक्टिविटी के अंदर कॉल कर सकते हैं उसको। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।